संविधान की दुहाई दे दे के 24 का पूरा इलेक्शन निकाल दिया और कोर्ट के खिलाफ जाने की बात करते हैं। सुधांशु त्रिवेदी ji, the real face of the opposition is out. विपक्ष का असली चेहरा is out for everyone. महिलाओं की बात, मुसलमानों की बात, संविधान की बात, ये हर चीज में it's out. जनता देखे। सुधांशु जी, शुरू कर रहा हूं आपसे।
देखिए, मैं कहना चाहता हूं, जो संविधान रक्षा के का जो लबादा ओढ़े हुए जो उसके फर्जी झंडा बरदार हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, जो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने रिवर्ट कर दिया है, तो बस इतना पूछना चाहता हूं कि जब आपने शरिया को सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर कर दिया था, वो संविधान की रक्षा थी या संविधान की हत्या थी? बस इतना स्पष्ट बता दें, जो 1985 में हुआ था कि अगर सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय लिया, आज सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया कि हर महिला को गुजारा भत्ता का हक है, वो किसी भी धर्म मजहब को मानने वाली हो, तो नंबर 1 ये बता दें कि वो महिलाओं के हक के ऊपर आघात था या उनकी रक्षा थी। दूसरा ये बता दें कि यदि शरीयत संविधान से ऊपर हो गई थी, शरीयत सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर हो गई थी, वो भी पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा, संविधान संशोधन के द्वारा, तो संविधान की हत्या थी या संविधान की रक्षा थी? और अभी आपके टीवी में दिखाया जा रहा है कि भोजशाला सर्वे के ऊपर अब्दुल समद ये कह रहे हैं कि एएसआई को कुछ नहीं मिला।
जी,
मजे की बात यह, फैक्ट तो इनको दिखाई नहीं पड़ते। फिर कह रहे हैं अगर सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना तो मैं international court of justice जाऊंगा।
national court,
मेरे सपा और आरजेडी के प्रवक्ता बताएं, भारत के अंदरूनी मामले को लेकर कोई यह धमकी दे कि मैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जाऊंगा, तो यह संविधान की रक्षा है या संविधान की हत्या है? हमारी सरकार रहते हुए यह बता दीजिए, सीएए केंद्र के द्वारा पारित कानून के विरुद्ध राज्यों की विधानसभाएं प्रस्ताव पारित करें, यह संविधान की रक्षा है या संविधान की हत्या है? नागरिकता का कानून जिसपे कि संविधान के अनुसार राज्य का कोई अधिकार क्षेत्र नहीं है, वो केवल केंद्र का अधिकार क्षेत्र है, उसको लेकर राज्य की विधानसभाएं प्रस्ताव पारित करें, यह संविधान की रक्षा है या हत्या है? तो बस ये बता दें, जो कुछ हुआ था वो महिलाओं के हक की रक्षा थी या हत्या? जो कुछ हुआ था वो संविधान की रक्षा थी या हत्या? कृपया, और आज आपका क्या विचार है? चलिए ठीक है, 40 साल पहले का छोड़ दीजिए, क्यों अनुराग भदौरिया जी अभी हिलते डुलते बोलने लगेंगे ये 85 में चले जाते हैं, वो तो सुप्रीम कोर्ट गया है 85 में। तो आज बताओ मेरे भाई, 2024 में आप सर्वोच्च न्यायालय के इस निर्णय के पक्ष में है कि नहीं कि शरिया कुछ भी कहे मगर लागू होना चाहिए संविधान?
समझ गए प्रभु, समझदार हैं।
बताइए, हां या ना?
हां या ना? अनुराग जी, सीधा पूछ रहा हूं आपसे।
अब बताऊं, देखिए देखिए देखिए, आप कितना, देखिए सुधांशु जी हाँ ना में तो अभी आते हैं, थोड़ी मानवता की बात कर लें।
कंचना जी आ रहा हूं उसके बाद। जी बोलिए।
सुधांशु जी, जिसको आप सीना चौड़ा करके बोलते हो ना, छाती पीट पीट के बोलते हो कि लखनऊ पूर्वी से मैं 70,000 वोट से जीता हूं, पंतनगर के लोग, पंतनगर के बच्चे घरों के बाहर बैठे हैं और कह रहे हैं कि मेरा घर बचाइए। कहाँ है सांसद जी? मैं पूछना चाहता हूं, आपसे पूछना चाहता हूं, आप तो प्रतिनिधि हैं उनके, कहाँ है सांसद जी? उनका घर उजड़ रहा है, वो कह रहे हैं हमने वोट दिया है आपको, सरकार बनाई है, हमने सांसद बनाया है, वोट मेरा वैध था, अब मैं अवैध हो गया। 500-500 हजार हजार घरों पे बुलडोजर चलने की तैयारी है और आप पूछ रहे बताइए सुप्रीम कोर्ट में तब सही था कि अब सही था? अरे आपने घरों के जरा झांक के देख लीजिए, जीत के गए हो यहां से, अगर आपको किसी तरह से जीते भी हो तो कम से कम उनके यहां एक बार झांकने गए आप? कौन झांकने गया जरा बताइए, बताइए आप बताइए कौन झांकने गया वहां पे? पंतनगर कौन गया? यहाँ खुर्रम नगर कौन गया? अबरार नगर कौन गया? पूरे के पूरे कॉलोनी की कॉलोनी वहां पर उजड़ने को बैठी है, उसके बारे में चिंता नहीं आपको? लोग सो नहीं रहे, रात रात भर घरों में बाहर बैठे रो रहे हैं, रो रहे हैं। मैं गया था, रो रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई हमारी जिंदगी का क्या होगा, अब हम 70 साल के हो गए, हम नौकरी से रिटायर हो गए, हमने ये मकान बनाया था, मेरे पास रजिस्ट्री है, मेरे पास दाखिल खारिज है, मेरे पास सारा कुछ है, अब बताइए हम कहाँ जाएं? अगर आपको किसी का घर गिराना है और नहीं गिराना है तो आप बताइए, जाइए वहां पे बोलिए कि जो यहाँ पे चिन्ह लगाया गया है ये चिन्ह सब बेकार है, हम आपके साथ खड़े हैं।
नहीं आते हैं क्या?
तो वो क्या गलत कह रहे हैं? आप वोट लौटा दीजिए उनका। वो कह रहे हैं जब हम हमारा वोट, हम जब हमारा घर अवैध हो गया, हम इलीगल, आप हमको घोषित
ये आपने टॉपिक नहीं बताया था क्या इनको डिबेट का?
अरे इनको कुछ भी बता दीजिए, ये एक दिन पहले जो वीडियो बनाते हैं उस पर आते हैं।
सरकार करना चाहती है तो मेरा वोट लीगल कैसे हो गया? आप बताइए। नहीं नहीं नहीं, ये मुद्दा है जिस मुद्दे पे बात नहीं करना चाहते, और पूरा उत्तर प्रदेश, पूरा हिंदुस्तान देखेगा कि देखिए कैसे जनता के मुद्दों पे जो लोग हजारों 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 परिवार रोड पे बैठा है, कैसे छोड़ के भागेंगे डिबेट।
गजब है भाई, रिलैक्स अनुराग जी। नहीं, आपको मेरी डिबेट को करना है, आपको सुनिए मेरी बात, सबको लाइए।
देखिए आप, हजारों परिवार रोड पे बैठा है जो अपने अनिल से गुहार कर रहा है कि बताइए हमने आपको वोट दिया था, अब मुझे मेरा घर बचाएंगे कि नहीं बचाएंगे?
ओके ओके, सुधांशु जी को जवाब दे रहे हैं। ओके ठीक है, कोई नहीं भाग रहा है अनुराग जी, लेकिन बात समझिए हो क्या रहा है।
बताइए सुधांशु जी, बचाएंगे कि नहीं बचाएंगे उनका घर?
All India Muslim Personal Law Board पे क्यों नहीं बोल रहे हैं आप?
नहीं नहीं, अभी भागिए मत, ये मानवता की बात है, ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
क्यों नहीं बोल रहे हैं आप? महिलाओं के लिए आज नहीं खड़े होंगे, आज नहीं खड़े होंगे।
बताइए आप उनका घर बचाएंगे कि नहीं बचाएंगे? जो कह रहे हैं आपको वोट दिया, आपको जिताया, आपकी सरकार बनाई, आप उनके लिए खड़े कि नहीं खड़े बताइए।
प्रियंका गांधी कहती थी लड़की हूं लड़ सकती हूं, तो फिर क्यों आप महिलाओं को, अरे भाई महिलाओं को भत्ता मिलना चाहिए, उसमें क्या दिक्कत है आपको? हैं आप उनके लिए बोल नहीं रहे आज?
अरे मैं आपसे महिलाओं की बात कर रहा हूं, बच्चों की बात कर रहा हूं, वीडियो दिखाऊं, छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं, रो रहे हैं छोटे छोटे बच्चे, कहते मैं स्कूल नहीं जा।
यही प्रॉब्लम है ना आपको, हमेशा पॉइंट चेंज करना है। सुधांशु त्रिवेदी आप कुछ कह रहे हैं? Audit on, thank you very much. सुधांशु त्रिवेदी आप कुछ कह रहे हैं? मैं आ रहा हूं कंचना जी आपके पास। सुधांशु जी आप कुछ कह रहे हैं? राहुल जी आ रहा हूं।
देखिए, कट्टरपंथी मुसलमानों को बचाने के लिए किस सीमा तक कोई आदमी जा सकता वो दिखाई पड़ा, एक शब्द मुंह से नहीं निकला और उन लोगों की पीड़ा तक पहुंच गए। सरकार उस विषय के ऊपर संवेदना से विचार कर रही है, मगर जो सवाल पूछा गया उसका जवाब दो ना। सवाल से बचने के लिए आप उस घटना के ऊपर गए, तो मैं पूछना चाहता हूं, क्या समाजवादी पार्टी ने कोई कार्यस्थगन प्रस्ताव दिया है विधानसभा में?
AIM
या अखिलेश यादव लोका नेता मतलब सदन में नेता हो गए, लोकसभा में क्या दिया नोटिस? बोलो।
कि सिर्फ टीवी पर आकर शरीयत को सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर आने के विषय के बचाव के लिए इसको यूज करना है। सोचिए, या तो इस व्यक्ति को पता ही नहीं है कि डिबेट किस विषय के ऊपर हो रही है, या फिर सोचिए निर्लज्जता की यह पराकाष्ठा है कि उस पर एक शब्द ना बोलना पड़े तो उस विषय को लेकर आओ। मैं मानता हूं वो एक संवेदनशील मुद्दा है और निश्चित रूप से सरकार संवेदनशीलता के साथ काम करेगी, परंतु एक स्थानीय विषय को लेकर आओ तो मैं पूछना चाहता हूं, अगर संविधान से ऊपर है तो संविधान से ऊपर यह विषय उठाया है कि नहीं अखिलेश यादव ने?
कौन सा विषय ये आनी हमने गलत छेड़ा है? यही दर्द है जिस दर्द को लेके मैं जी रहा हूं। मैं रोज देखता हूं रोते हुए बिलखते हुए, आपको नहीं दिखाई पड़ रहे रोते बिलखते हुए कह रहे किस डिबेट किस पे है, डिबेट किस पे हो सकता है आपके लिए आपको डिबेट होती हो, मेरे लिए आवाज उठाने का मंच है।
बोलो। अरे मैं तो कह रहा हूं भाई, दिखाई पड़ रहे हैं ना, तो फिर कहो कि हम संविधान का विषय नहीं उठाएंगे या उठाएंगे।
मैं आवाज उठा रहा हूं और आपके और मैं ऐश्वर्या के माध्यम से आवाज उठा रहा हूं कि ये शख्स एक
बोलो अनुराग भदौरिया, कहो कि हम
गजबे आदमी है बॉस ये।
शब्द बोलने को तैयार नहीं है,
संविधान का विषय नहीं यह
नहीं, I will not allow him
जिनसे वोट
विषय उठाएंगे, बोलो
to derail my
उनको
हाँ या ना।
debate.
अकेला छोड़ दिया है,
सुनिए अनुराग जी, thank
अब इस पर भी हाँ या ना नहीं बोलेंगे।
खड़े होने को तैयार नहीं है, एक शब्द बोलने को।
you very much. मैं आपको अपनी डिबेट डीरेल नहीं करने दे रहा हूं, आप मेरी बात समझिए। आप बोलिए ना, All India Muslim Personal Law Board क्या कह रहा है? आदिल हसन जी, मैं आ रहा हूं आपके पास। AIMIM के मेरे को पूछना है, ये जय फिलिस्तीन कहां तक पहुंच रहा है, आपको देख रहे हैं आप, उसका कोई औचित्य ना उस दिन था ना तब था। अनुराग जी को भी रखिए आप, लेकिन मैं स्टूडियो में है, मेरे पास कंचना यादव जी, आरजेडी की नेता। कंचना जी बताइए मेरे को, क्या मुसलमान महिलाओं को तलाक के बाद भत्ता मिले, ये क्या इसमें कोई खराबी है? मैं
नहीं, खराबी कहाँ है? लेकिन एक सेकंड मैं बताती हूँ अनुराग जी को क्या टॉपिक बताया गया था डिबेट से, वो भटक रहे हैं।
वही तो मैं पूछ जी। नहीं टॉपिक कुछ नहीं, ट्रस्ट मी नहीं।
एक सेकंड, नहीं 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 नहीं, मैं क्योंकि वो टॉपिक आप लोग बता रहे हो ना, नहीं आप संपर्क कर लीजिए, जिन्होंने मुझे कॉल किया तो उन्होंने टॉपिक ये नहीं बताया, तो उन्होंने टॉपिक ये बताया था कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर उत्तर प्रदेश में सिर फड़ौल हो रहा है, जो बीजेपी दोबारा जो हारी है जो उस पर बताया था।
हाँ नहीं, क्या बताइए? नहीं टॉपिक कुछ नहीं, टॉपिक यही बताया गया था। हाँ, what are you saying? You are on this debate, what are you saying?
लेकिन मैं इस पर ही बोलूंगी क्योंकि आपने ये टॉपिक रखा है। कोई भी महिला हो, किसी भी धर्म से हो, वो चाहे इस्लामिक धर्म से हो, चाहे हिंदू हो, बुद्ध हो, जैन हो, जो भी हो, सबको बराबर का हक है, राइट है। भत्ता मिलना, नौकरी मिलना, गुजारा करना, फ्रीडम होना, सब कुछ का right है, सब कुछ का राइट है।
Sudhanshu ji and Kanchana ji, one more Rahul Dev ji, three people.
और इसी राइट के तहत सुधांशु जी आपसे मैं पूछना चाहती हूँ, जैसे आप अनुराग जी से हाँ या ना में जवाब पूछ रहे थे, इसका जवाब कि जब महिला आरक्षण बिल अभी पारित हो रहा था और हमने आपसे कहा कि ओबीसी महिलाओं को अलग से कोटा दीजिए, क्योंकि ओबीसी महिलाओं को अलग से कोटा की जरूरत है, एससी महिलाओं को अलग से कोटा की जरूरत है, एसटी महिलाओं को अलग से कोटा की जरूरत है, और मुस्लिम महिलाओं को और बौद्ध महिलाओं को, जैन जिनका रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर नहीं है, जो अल्पसंख्यक है हमारे देश में जितने भी हैं, उनको आरक्षण का हक है, अलग से कोटा की जरूरत है। तो आप लोग ने एकदम से मुंह पर चुप्पी साध ली, एक भी शब्द नहीं बोला उस पर। और क्या 29 तक लागू होगा, 30 तक लागू होगा, 47 तक लागू होगा, नहीं मालूम उसको, लेकिन आपने क्यों प्रोविजन नहीं दिया? अगर आप लोग महिलाओं की इतने हितैषी हो तो बताओ ओबीसी की महिलाओं को कोटा देने में क्या समस्या है आपको, और आप देंगे या नहीं? हाँ या ना में जवाब आपसे चाहती हूँ।
Rahul Dev ji also.